So friends, Madhya Pradesh NHM CHO की पोस्ट के लिए वैकेंसीज रिसेंटली यहाँ पर रिलीज़ की गई थी। इसके लिए आप लोगों ने ऑनलाइन अप्लाई किया, यानी कि ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म आप लोगों ने यहाँ पे फिलअप किया एमपी ऑनलाइन के पोर्टल के थ्रू। और इसकी जो आवेदन करने की जो लास्ट डेट थी सोलह नवंबर 2023। तो इस डेट तक आप सभी लोगों ने अपने अपने online application form M P C H O की पोस्ट के लिए फॉर्म आप लोगों ने यहाँ पे फिलअप कर दिए। और आपको ये भी मालूम है कि वैकेंसी में दो अलग-अलग तरीके की पोस्ट यहाँ पे शामिल की गई। इसमें दोस्तों CCH CERTIFICATE वाली इसमें यहाँ पे वैकेंसी थी और बिना CCH वाली यहाँ पे सर्टिफिकेट वाली इसमें यहाँ पे वैकेंसी थी। तो आप लोगों ने अपनी क्वालिफिकेशन के हिसाब से आप लोगों ने अपने यहाँ पे फॉर्म फिलअप किया, या तो आप लोगों ने CCH से या फिर आप लोगों ने बिना CCH CERTIFICATE से आप लोगों ने यहाँ पे अपना फॉर्म फाइनली आप लोगों ने यहाँ पे सबमिट कर दिया। दोस्तों आज का ये जो अपडेट है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट यहाँ पर आएगा। एक छोटा सा एनालिसिस आपके साथ यहाँ पे मैं शेयर करने वाला हूँ कि कौन सी पोस्ट में सबसे ज़्यादा COMPETITION आपको हाई आपको यहाँ पे देखने को मिलने वाला है। तो ये जानकारी आपको यहाँ पे इस वीडियो में मिल जाएगी और बिल्कुल भी हम लोग यहाँ पे इसमें टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, सीधे से बढ़ते हैं अपने डिटेल्ड एनालिसिस की ओर। तो देखिए ये फॉर्म की प्रोसेस थी, इसका स्क्रीनशॉट मैंने पहले ही ले लिया था, इसी में आपको जानकारी सारी समझा दूंगा, आपको सारी जानकारी समझ भी आ जाएगी। और बहुत ही ध्यान से आप सब लोग उसको यहाँ पे सुनिए और समझिए। तो देखिए इसमें इसमें दो अलग-अलग तरीके की पोस्ट थी, इसको मैं थोड़ा यहाँ पे जूम कर देता हूँ, सारी चीज़ें यहाँ पे आपको समझा देता हूँ। तो देखिए इसमें P zero one, P zero two दो अलग-अलग तरीके की पोस्ट थी। एक इसमें एक में यहाँ पे लिखा है सी एच ओ, एक में लिखा है CCH। अब देखिए इसमें जो सेकंड नंबर की पोस्ट थी certificate in community health CCH, तो ये जो है आपको मालूम भी है, इसमें किसी भी तरीके का CCH का सर्टिफिकेट कोर्स आपसे नहीं मांगा गया था। इसमें क्वालिफिकेशन भी मैं आपको यहाँ पे साथ-साथ बता देता हूँ। Bsc मांगी गई थी या फिर Gnm का डिप्लोमा मांगा गया था। पोस्ट बेसिक Bsc Nursing की क्वालिफिकेशन मांगी गई थी और BAMS यानी कि आयुर्वेद की डिग्री इसमें आप लोगों से मांगी गई थी। अब इसके अपोजिट बात करते हैं ऊपर वाली वैकेंसी की। तो देखिए इसमें लिखा है CHO, तो इसमें आप लोगों से जो है CCH का सर्टिफिकेट कोर्स ये आप लोगों से मांगा गया था। इसमें क्वालिफिकेशन भी आपको बता देता हूँ, जो भी कैंडिडेट्स इसमें Bsc वाले थे CCH के सर्टिफिकेट कोर्स के साथ वो अप्लाई कर पाए, और इसमें उन कैंडिडेट्स ने भी अप्लाई किया जो पोस्ट बेसिक वाले थे और जिनके पास CCH का सर्टिफिकेट कोर्स था। तो ये सारी जानकारी जो है पहले से ही क्लियर थी नोटिफिकेशन में, आप लोगों ने इसी आधार पे ऑनलाइन अप्लाई किया।
और नोटिफिकेशन में आप लोगों ने देखा भी होगा, चाहे CCH की वैकेंसी हो चाहे बिना CCH वाली वैकेंसी हो, दोनों की वैकेंसी लगभग लगभग यहाँ पे इक्वल है। किसी में 500 है और किसी में जो है थोड़ी 20 करीब वैकेंसी उसमें कम थी, करीब करीब 480 वैकेंसी। टोटल जो है 980 पदों पर ये पूरा रिक्रूटमेंट था। ये जानकारी मैंने आपको शुरू में ही दी थी। इसमें देखिए सबसे ज़्यादा COMPETITION कौन सी पोस्ट में आपको देखने को मिलेगा वो जानकारी मैं आपको यहाँ पे समझाता हूँ। इससे पहले आपको एक और इन्फॉर्मेशन है, आप सभी को मालूम भी होगा, आप सभी को एक याद भी होगा, एक वीडियो मैंने आप इसमें आप पे कवर किया था जिसमें मैंने आपको बताया था कि यदि 10 कैंडिडेट यदि यहाँ पे फॉर्म को फिल कर रहे हैं, 10 कैंडिडेट फॉर्म यहाँ पे भर रहे हैं, तो 6 से 7 कैंडिडेट यहाँ पे ऐसे हैं जो पोस्ट यहाँ पे गलत सिलेक्ट कर रहे हैं। यानी कि CCH का सर्टिफिकेट कोर्स है, उन्होंने बिना CCH वाली वैकेंसी में अप्लाई कर दिया और CCH का सर्टिफिकेट कोर्स नहीं है, उन्होंने CCH CERTIFICATE वाली वैकेंसी में अप्लाई कर दिया। तो काफ़ी कैंडिडेट्स को इस चीज़ का सामना यहाँ पे करना पड़ा और कोई भी इस तरीके का सॉल्यूशन नहीं निकला और इसका कोई भी समाधान नहीं था। ना ही कैंडिडेट इसमें यहाँ पे पोस्ट चेंज कर सके और ना ही दोबारा फॉर्म फिलअप करने की अनुमति एमपी ऑनलाइन के टेक्निकल हेल्पलाइन की तरफ से यहाँ पे दी गई। तो ये इन्फॉर्मेशन भी आप सभी को मालूम भी होगा। तो देखिए सबसे ज़्यादा COMPETITION आप लोगों को जो है ये वाली जिसमें CCH का सर्टिफिकेट कोर्स इसमें आप लोगों से नहीं मांगा जा रहा है, सबसे ज़्यादा हाई COMPETITION इसी पोस्ट में आपको देखने को मिलेगा। इसमें देखिए कौन-कौन से कैंडिडेट्स हैं, Bsc वाले तो इसमें रहेंगे ही रहेंगे, Gnm वाले भी रहेंगे, पोस्ट बेसिक वाले भी इसमें आप पे रहेंगे। और देखिए जो COMPETITION बढ़ेगा वो रहेगा BAMS जो डॉक्टर्स हैं। तो इस बार BAMS जो डॉक्टर्स हैं ये Nursing कैंडिडेट्स के साथ जो है इस पोस्ट के लिए अप्लाई रहने वाले हैं। तो कुछ कैंडिडेट्स यहाँ पे इनकी वजह से बढ़ेंगे और देखिए कुछ यहाँ पे एक्स्ट्रा कैंडिडेट्स यहाँ पे और बढ़ने वाले हैं जिन्होंने फॉर्म को गलत यहाँ पे फिल कर दिया, यानी कि CCH का सर्टिफिकेट कोर्स था, उन्होंने बिना CCH वाली वैकेंसी में अप्लाई कर दिया। तो यहाँ पे ये कैंडिडेट भी इसमें यहाँ पे एक्स्ट्रा हो जाएंगे, जिस वजह से नंबर ऑफ कैंडिडेट सबसे ज़्यादा इसी पोस्ट में आपको यहाँ पे एग्ज़ाम में देखने को मिलेंगे और सबसे ज़्यादा जो है COMPETITION भी इसी पोस्ट में आपको यहाँ पे देखने को आगे मिलने वाला है।
और इसी के अपोजिट बात करें, सबसे कम COMPETITION जो है जिनके पास CCH का सर्टिफिकेट कोर्स है और इन लोगों ने यहाँ पे अप्लाई किया और सही अप्लाई किया पोस्ट के लिए, सबसे ज़्यादा COMPETITION कम जो है इसी पोस्ट में आपको देखने को मिलेगा। देखिए जिन कैंडिडेट्स के फॉर्म सही फिलअप हुए हैं, जिनके पास CCH का सर्टिफिकेट कोर्स है, सबसे ज़्यादा सबसे कम COMPETITION इसी में है। और इसमें एक चीज़ यहाँ पे मैं और ऐड करूँगा, इसमें कुछ और कैंडिडेट्स यहाँ पे हट गए क्योंकि उन्होंने जो है फॉर्म को यहाँ पे गलत यहाँ पे सिलेक्ट किया और दूसरी पोस्ट यहाँ पे इसमें सिलेक्ट कर ली। तो जिनके पास CCH का सर्टिफिकेट कोर्स था तो वो दूसरी पोस्ट को यहाँ पे सिलेक्ट कर लिए और इस वजह से जो है वो अपनी पोस्ट से हट के दूसरी पोस्ट में चले गए। तो अपनी पोस्ट से हटे तो उनका COMPETITION जो है और यहाँ पे कम हो गया जिस पोस्ट के लिए वो एलिजिबल थे। और जिनके पास CCH का सर्टिफिकेट कोर्स है सिर्फ Bsc वाले ही हैं और पोस्ट बेसिक Bsc वाले ही हैं। और देखिए एक मैं यहाँ पे कॉमन बात आपके साथ यहाँ पे शेयर करूँगा, यदि मैं 50 Nursing कैंडिडेट से बात कर रहा हूँ तो यदि मैं उनसे एक सवाल पूछता हूँ कि आपके पास क्या CCH का सर्टिफिकेट कोर्स है, तो 50 में से करीब करीब मुझे यहाँ पे जो है 10 ही कैंडिडेट यहाँ पे करीब ऐसे मिलेंगे जिन्होंने CCH यहाँ पे किया हुआ है। तो एक नॉर्मल सी बात है कि बहुत ही कम कैंडिडेट जो है CCH यहाँ पे किए हुए हैं और जो किए हुए हैं और जिनके फॉर्म यहाँ पे सही फिलअप हुए हैं तो सबसे बढ़िया बात उन्हीं के लिए रहेगी, उनका COMPETITION काफ़ी कम यहाँ पे देखने को मिलेगा। और दोस्तों देखिए इसमें एक बात यहाँ पे मैं और इंक्लूड करूँगा, जो CCH CERTIFICATE वाला कैंडिडेट है जिसने गलती से बिना CCH वाली वैकेंसी में अप्लाई कर दिया, तो ये जो CCH CERTIFICATE वाला जो कैंडिडेट है ना वो बिना CCH वाली वैकेंसी के लिए भी एप्लीकेबल रहेगा। क्यों रहेगा? क्योंकि उसके पास Bsc भी है, उसके पास पोस्ट बेसिक Bsc Nursing भी है, तो CCH वाले को बेनिफिट है, अ, वो जो है बिना CCH वाली वैकेंसी के लिए भी एप्लीकेबल है। लेकिन बात करें बिना CCH वाले, तो बिना CCH वाला जो कैंडिडेट है यदि उसने पोस्ट यहाँ पे गलत सिलेक्ट कर ली और CCH वाली वैकेंसी में अप्लाई कर दिया तो वो इसमें इनवैलिड माना जाएगा, क्योंकि उसके पास CCH का सर्टिफिकेट कोर्स यहाँ पे नहीं है। देखिए एग्ज़ाम तो वो दे लेगा, लेकिन जब डॉक्यूमेंट के वेरिफिकेशन की बात आएगी, जब उससे पूछा जाएगा कि आपने CCH वाली वैकेंसी के लिए अप्लाई किया है तो CCH का सर्टिफिकेट कोर्स आपके पास यहाँ पे कहाँ है, तो उसी जगह पे जो है वो कैंडिडेट इनवैलिड यहाँ पे माना जाएगा और उसका कैंडिडेचर जो है उसकी जो अभ्यर्थिता है वो यहाँ पे जो है एक तरीके से हम लोग यहाँ पे कहेंगे समाप्त ही यहाँ पे मानी जाएगी।
तो ये देखिए, किसी का नुकसान है तो किसी का बेनिफिट है और इसी को COMPETITION कहते हैं। और जो केयरफुल रहता है, जो सतर्क रहता है, जो मेहनत करता है, परिश्रम करता है, तो स्ट्रगल करता है, तो उसको जो है सफलता ज़रूर मिलती है और आगे भी ज़रूर मिलेगी। तो सबसे ज़्यादा हाई COMPETITION बिना CCH वाली वैकेंसी के लिए रहेगा और इसका कारण मैंने आप लोगों को बता दिया। इसमें B A M S candidates जो हैं यहाँ पे इसमें इंक्लूडेड रहेंगे Nursing कैंडिडेट्स के साथ, और इसमें एक्स्ट्रा कैंडिडेट्स भी जुड़ गए हैं जिन्होंने पोस्ट यहाँ पे गलत यहाँ पे सिलेक्ट कर ली, जिनके पास CCH का सर्टिफिकेट कोर्स है वो भी इसमें एप्लीकेबल रहेंगे, एलिजिबल इसमें यहाँ पे रहेंगे। उनके पास भी Bsc है, पोस्ट बेसिक Bsc Nursing है। सबसे कम COMPETITION मैंने आपको बताया कि इस वाली पोस्ट के लिए रहेगा जिसमें CCH का सर्टिफिकेट कोर्स मांगा गया है। कारण यही है कि बहुत ही कम कैंडिडेट CCH का सर्टिफिकेट कोर्स यहाँ पे रखते हैं और जो रखते हैं उन्होंने पोस्ट यहाँ पे गलत यहाँ पे सिलेक्ट कर ली और अपनी जो एलिजिबल पोस्ट है उसमें से वो हट गए, और जब वो हटे तो उस सीट पे, उस पोस्ट पे जो है कम COMPETITION और यहाँ पे देखने को मिला। और ये तो थी इन्फॉर्मेशन, एक छोटा सा एनालिसिस आपके साथ मैंने यहाँ पे शेयर किया और ऐसी मेरी यहाँ पे उम्मीद है कि आप लोगों की प्रिपरेशन बहुत ही अच्छी चल रही होगी। और देखिए एग्ज़ाम की डेट का और एग्ज़ाम के एडमिट कार्ड का, ठीक है, इस चीज़ का वेट आप लोग यहाँ पे ना करें, तैयारी अभी से करें। और सिलेक्शन होने वालों में और सिलेक्शन ना होने वालों में सिर्फ मेन अंतर सिर्फ यहाँ पे इसी चीज़ का रहता है कि जो सिलेक्शन लेते हैं वो शुरुआत से मेहनत करते हैं, शुरुआत से जो है प्रिपरेशन करते हैं, स्ट्रगल करते हैं और उन्हीं को जो है सफलता मिलती है। और उम्मीद करता हूँ आप लोगों की प्रिपरेशन काफ़ी अच्छी चल रही होगी। यदि आप लोगों को M P C H O का स्टडी मटेरियल चाहिए तो प्रीवियस पेपर्स मेरे पास यहाँ पे अवेलेबल हैं, पहले भी मैं आपको बता चुका हूँ। यदि आपको प्रीवियस पेपर्स रीड करने हैं, किस तरीके के क्वेश्चंस पूछे आते हैं, एग्जाम्स का लेवल यहाँ पे क्या रहता है, कौन-कौन से टॉपिक्स जो है फोकस में रहते हैं, तो प्रीवियस पेपर से काफ़ी हेल्प यहाँ पे मिलती है। पेपर कहाँ से आता है ये किसी को भी नहीं मालूम, अब मेहनत सिर्फ कैंडिडेट को ही करनी पड़ती है, मेहनत सिर्फ हम सभी को यहाँ पे करनी पड़ती है। तो प्रीवियस पेपर से काफ़ी हेल्प मिलती है, तो आप लोग चाहें तो मुझसे इसको यहाँ पे ले सकते हैं। ये टोटल मेरे पास यहाँ पे छः पेपर्स की पीडीएफ फाइल रहने वाली है और इसका जो अमाउंट है वन फिफ्टी रुपीज़ रहेगा। जैसे आप लोग मुझे पे कर देंगे तुरंत व्हाट्सएप पे ही ये पीडीएफ फाइल सिक्स पेपर्स की आपको मिल जाएगी। और साथ ही साथ टॉपिक वाइज एमसीक्यू क्वेश्चंस की ई बुक पीडीएफ फाइल भी मेरे पास यहाँ पे अवेलेबल है। सभी टॉपिक्स हैं उसमें और एमसीक्यू क्वेश्चंस हैं। और ये जो ई बुक है पीडीएफ फाइल, ये भी 250 पेजेस की यहाँ पे रहेगी और इसका जो अमाउंट है मात्र सौ रुपये यहाँ पे रहेगा। यदि आपको दोनों चाहिए तो आप मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज कर दीजिए seven four one double five four three six five nine. तो व्हाट्सएप पे आप लोग मुझे मैसेज कर दीजिए, सारी डिटेल्स आप लोगों को प्रोवाइड करा दी जाएगी। तो एक छोटा सा एनालिसिस आपके साथ मैंने आप पे शेयर किया और उम्मीद करता हूँ आपको जानकारी समझ में आई होगी। और काफ़ी मेहनत लगी, काफ़ी मेरा यहाँ पे एफर्ट लगा ये सब चीज़ें आपको यहाँ पे समझाने में। तो एक लाइक तो यहाँ पे बनता है, लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इस भर्ती से संबंधित कोई भी जानकारी आगे आपसे ना छूटे। वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब कर लें। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Thank you so much.